हाई फेंट समनी में का 2307 में आपका भरे दिल जो सोगत है सुजलोन एनर्जी सियर्स जो आपका 30 तक जा सकता है तो इसी विज़े से एक आर्टिकेल जी एम फाइनेंशियल के तरफ से देखा गया है उनके हिसाब से अभी भी 30% अभी भी फ्वेल है सुजलोन एनर्जी के एक साल के इनका टारगेट दिया गया है और ये टारगेट जब दिया गया था तब इसका फ्राइस था तापका 21.94 और यह आपका देख सकते हो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2.5 से 3 गीगावार्ट का एनौल इंस्टोलेशन पुजेक्ट इन को मिलता है जो बेस्ट प्लेस्मेंट है फाइनेंशियल फॉम इंडेस्ट्रियल्स टू ताई विंड्स और टेल विंड्स के उपर जे एम फाइनेंशियल के तरफ से यह न्यूज आर्टिकल आपको आता हुआ दिखा है सुजलोन एनर्जी अपका ग्रो कर रहा है ओडर बुक बेटर मार्जिन पॉफिट और रिविन्यू लास्ट नेक्स्ट टू एर्ज में और साथी साथ राइट इसू हो रहा है बारा सो करोर का और यूटिलाजेशन नौसो करोर फॉर प्रीपे इसका जो डेप्थ है उसमें से जो बारा सो करोर अपका राइट इसू जो आपका आपका जो कैपेक्स बढ़ाने का कोशिश कर रहा है तो उसमें से 900 करोर अपका जो डेप्थ है उसको आपको प्रीपे कर देना डिसेट किया है कि प्रीपे कर देगा 900 करोर और बाकि जो आपका 300 करोर रहेगा उसमें और भी ज्यादा फैनेंशियल और भी ज्यादा मजबूत करेगा और भी ज्यादा इंस्ट्रोलेशन और पोजेक्ट को कॉंप्लिट करने में यूज करेगा जेंश यह भी बदा रहे कि सुझलन एनरजी जो है बाइ रेटिंग में आ चुका है अभी करेंट मर्केट प्राइज में करके चल सकतो सेप्टेमबर 24 तक टारगेट आपको 30 रूपीज पर सेयर देखने को मिलेगा और बेस्ट ऑन 25 टाइमस आपका और देख सकते हो कि 25 टाइमस सेप्टेमबर 2025 में आनिंग पर सेयर देखने वाला तो इतना ज्यादा बुलिश यह स्टॉक में आपको पॉसिबिल आपका 30 टू 35 परसेंट का भी भी आपको डोमेस्टिक मार्केट से ड्राइवन टेकनलोजी के उपर भी आपको देखता हुआ दिखेगा तो यह तो आपका आर्टिकल ने रेवीनियों आपका नेक्स्ट टू यर्स में माल्टिप्लेक्स होने वाला है और यह आपका से बढ़िया समझने को मिलेगा पहला आपका 17 की यहां से स्टॉक ने आपका गया हुआ था 20.55 पर फिर यहां से जट से पॉफिट बुकिंग आया और कॉंटिनुवसली आप्टेंड में है और जब भी कोई स्टॉक जो है एक मुविंग अबरेज को फॉलो करता है और आर् 10 का मेरे हिसाब से 27 तक जा सकता है है और यह आपका तभी जाएगा ऑक्ठव 1 अटार्गेी दिखाएगा थया है कि तो 27 का टारगेट है यह इसका सपोर्ट है 21 का 21 का सपोर्ट को लेते हुए आपका 27 का टार्गेट है और यह तीन बार यह स्टॉक इस रेंज में आया हुआ है इस बज़े से यह स्टॉंग सपोर्ट बन चुका है 21 का तो इसके नीचे अगर स्टॉक जाता है तो फिर बियरीस जोन बन जाएगा आपको 17.80 सपोर्ट का काम करेगा अगर 21 को सपोर्ट ब्रेक होता है तो यह स्टॉंग सपोर्ट है और अगर यह सपोर्ट आपका 21 का सपोर्ट काम कर जाए फिर आपको एक और ज्यादा बुलिशनेस दिखेगा और साथी साथ आपको टार्गेट 27 एचीव हो जाएगा ऑक् सब्सक्राइब बाकी 2.5 मेगा वाट का आपका ओर्डर में चुका है और उसी के साथ साथ यह आपको आने वाले टाइम पर और शेयर जी से सबसे आपका बरुतरी एक एनलेसिस किया गए जेम फैनेंसिल की तरफ तो अच्छा-खासा टार्गेट ही इस टॉप में आपको अ एक रेजिस्टेंस है स्टॉप के लिए सुझलोन एनरजी और सपोर्ट है आपका 21 और बेस्ट बाइंग लेबल अभी है तो आपका जितना जल्दी 22.85 को क्रॉस करेगा या तो फिर इस लेबल के उपर जाके आपको 20 मिनिट ट्रेडिंग करना है तब जाके आपको इस टॉ 2.85 का लेबल बहुत जल्दी आपको क्रॉस करने लेना चाहिए और ये जितना जल्दी करेगा उतना जल्दी आपको 27 का टार्गेट देखते हुए मिल सेकता है तो वीडियो इन्फोर्मेर्शन अगर अच्छा लागे तो सब्सक्राइब कर लेना आपी का चैनल है मानी मेंक 2307 थैंक्स पर वाचिन